पेपर लीक मामलों में एसओजी की ओर से किए जा रहे बड़े बड़े खुलासों के बीच अब बीजेपी के दिग्गज नेता kirodi lal meena ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए पूर्व मुख्यमंत्री Ashok Gehlot पर नकल माफिया को संरक्षण देने का आरोप लगाया है। किरोड़ी बोले कि मैंने पूर्ववर्ती सरकार के समय कहा था कि 2018 से सारे पेपर rpsc से ही लीक हुए हैं। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News। रामूराम राईका की गिरफ्तारी के बाद kirodi lal meena social media platform X पर बोले, मैंने पूर्ववर्ती सरकार के समय कहा था कि 2018 से सारे पेपर rpsc की ओर से लीक हुए हैं। एसआई भर्ती में एसओजी की ओर से आयोग के पूर्व सदस्य रामूराम राईका की गिरफ्तारी से इसकी पुष्टि हो गई है। यदि गहलोत सरकार नकल माफिया को संरक्षण नहीं देती तो युवाओं के साथ इतना बड़ा अन्याय नहीं होता। बताते चले, कुछ वक्त पहले ही पूर्व गहलोत सरकार के कार्यकाल के दौरान पेपर लीक मामलों को लेकर डॉक्टर kirodi lal meena ने कई खुलासे किए थे और एसओजी को पेपर लीक से जुड़े कई सबूत भी सौंपे थे। अब मीणा की ओर से दिए गए तथ्यों पर एसओजी काम कर रही है। इस ट्वीट के जरिए kirodi lal meena ने न केवल सब इंस्पेक्टर भर्ती बल्कि वरिष्ठ अध्यापक भर्ती, लाइब्रेरियन भर्ती, जेईएन भर्ती, सीएचओ भर्ती सहित पांच साल में हुई तमाम भर्तियों को लेकर पूर्व सीएम Ashok Gehlot को कटघरे में खड़ा कर दिया है और गहलोत पर सीधा आरोप लगाया है कि उन्होंने पेपर लीक और नकल माफिया को संरक्षण दिया था। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News। शुक्रिया।